आज मैं आपको भंडारे वाली कद्दू की खट्टी मिटी सब्जी बनाना बता रहे हूं इस सब्जी को बनाना आसान है और सबसे अच्छी बात इस सब्जी खाने हैं बहुत ज्यादा स्वादिश्ट होती है इसको आप पूरी के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ खा सकते हैं तो चलिए आज हम देखते हैं कि आसान तरीके से भंडारे वाली कद्दू की खट्टी मिटी सब्जी कैसे बनती है तो चलिए देर किस बात की, कद्दू की खट्टी मिटी सबजी की रेस्पी को हम शुरू करते हैं भंडारे वाली कद्दू की खट्टी मिटी सबजी बनाने के लिए मैंने यापर 500 ग्राम कद्दू लिया है इसको मैंने काटके, धोके और छील की रख लिया है बारी कटा हुआ हरा धनिया, चार चम मच गुड, चार चम मच रिफाइन डॉयल, एक चुटा चम मच मेथी दाना, एक चुटा चम मच लाल मेच पाउडर, एक चुटा चम मच गरा मसाला, एक चुटा चम मच धनिया पाउडर, एक चुटा चम मच हल्दी पाउडर, एक तेल में डाली में तेजबा, सौफ , जीरा , मेथि दाना , बूझे खड़े मसाले यहाँ पर भूझ गया है तो गैस्कोर गैस को मेडियम कर देखे अब हमें यहाँ पर ड्राय मसाले डालने हैं तो गैस को मीडियम रखेंगे अब डालेंगे हम लाल मिज पाउडर हल्दी पाउडर धन्या पाउडर और लगभग 4 चमच पानी डालेंगे पानी डालकर हम अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम हाई करेंगे हाई फिलेम में मसाले को हम बहुत ही कम टाईम के लिए तो हम भूनेंगे ईसको में जादा देर तक नहीं भूना है लगबत 20 से 25 सेकेंड तक मसाले को हमें हाई फ्लेम पे लगाता चलाते हुए भूनना है मसाला यहाँ पर हमारा भून गया है तो अब हम मसाले में कद्दू डालेंगे और गैस को मीडियम करेंगे अब डालेंगे हम नमक, पुड़ और सबको हम अच्छे से मिला देंगे कद्दू की सबजी बनाती समय आप एक बात का ध्यान रखें कि अमचुर पाउडर आप अभी एड ना करें अगर आप अमचुर पाउडर अभी डाल देंगे तो कद्दू नहीं पकेगा तो इस बात का ध्यान रखें कि अमचुर पाउडर को आप बाद में ही डालें जब कद्दू अच्छे से पक जाए तो अब हम डालेंगे यहाँ पर लगबग आदा कप पाई डालेंगे और गैस को हाई करेंगे पाई डालकर हम कद्दू में अच्छे से मिक्स करेंगे सारी चीज़े यहाँ पर हमारी अच्छे से मिक्स हो गई है अब हम यहाँ पर कद्दू को पकाना है तो गैस को हम लो करेंगे लो फ्लेम पे कद्दू को हम 10 मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे सबजी को हम चेक करने के लिए एक स्पैचुला में इस तरीके से कद्दू का एक पीस लेंगे और दूसरी चम्मच से पीस को हम इस तरीके से काटेंगे तो अभी आप यहां देख सकते कि कद्दू हमारा अच्छे से सौफ नहीं हुआ है तो इसको 5 मिनिट तक और पकाएंगे तो कड़ाई को हम कवर करेंगे और कवर करके कद्दू को हम 5 मिनिट तक पकाएंगे कद्दू को पकते-पकते 5 मिनिट और हो गए हैं तो कद्दू को हम फिर से चेक कर लेते हैं आप यहां देख सकते कि कद्दू का पानी एकदम सूप गया है और कद्दू यहां पर हमारा अच्छे से पक गया है तो कद्दू को हम एक बार और चेक कर लेते हैं तो इस पैचुला की सायता से कद्दू को हम दबाएंगे तो आप यहां देख सकते हैं कद्दू यहां पर हमारा अच्छे से दबने लगा है इसका मतलब है कि कद्दू हमारा अच्छे से पक गया है और कद्दू एकदम सौप भी हो गया है तो अब हम कद्दू में गरम असार मिक्स करेंगे, कद्दू की सब्जी मारी तयार है, थोड़ा सा हम धनिया के पत्तियों से गाणिश करेंगे और गैस को हम बंद करेंगे इस कद्दू की सब्जी को आप रोटी के साथ, पूडी के साथ, पराठे के साथ खा सकते हैं पर सब्जी का में कॉमिनिशन है वो है पराठा और पूडी पराटे पूरी के साथ ये सबजी खाई जाती है और ये सबजी खाने में सौधिश्ट होती है तो अगर आपको मेरे ये भंडारे वाले कद्दू की खटी मिटी सबजी की रेस्पी अच्छी लगे तो रेस्पी को लाइक और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें थैंक यू